हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Hero Xoom 125 के बारे में। कंपनी की ओर से क्या अपडेट आया है, इस नई ज़ूम में आप लोगों को कंप्लीट डिटेल से जानकारी दूंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अब बात करते हैं इसके लुक के बारे में, तो लुक आपको काफ़ी बेहतरीन देखने को मिलता है। इसका लुक सीधा टीवीएस एंटॉर्क को टक्कर देता है। अब आप ही लोग बताएं कि दोनों में से आपको किसका लुक ज़्यादा पसंद आ रहा है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। फीचर दोस्तों आपको काफ़ी अच्छे खासे दिखने को मिलते हैं, जैसे कि आपको इस पे प्रोजेक्टर एलईडी हेडलैम्प सेटअप के साथ जो है डिजिटल मीटर कंसोल दिया जाएगा। इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और turn-by-turn navigation के साथ है सभी फीचर देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ आपको इसमें यूएसबी चार्जिंग पॉइंट देखने को मिलेगा, जिससे दोस्तों आप लोग अपना फ़ोन वगैरह चार्ज कर पाएंगे। और सेफ्टी वायर्स दोस्तों आपको साइड स्टैंड इंजन का टॉप सेंसर साथ जो है सीबीएस यानी कि कोबी ब्रेकिंग सिस्टम और disc brake का ऑप्शन तो मिलेगा ही। बाकी दोस्तों इसमें आप लोगों को बेटर Mileage के लिए जो है आर्थराइटिस टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलने वाली ही, तो फीचर आपको अच्छे खासे देखने को मिलने वाले हैं। बात करी जाए दोस्तों अगर इंजन के बारे में, तो इसमें हो सकता है कि Destini 125 जैसा ही 124 cc का air cooled single cylinder engine देखने के लिए मिल सकता है, जो कि 9.12 पीएस की पावर और 10.4 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करेगा, जो कि आपको 45 के आसपास की Mileage निकाल के देगी। उम्मीद है कि Xoom 125 एक sporty scooter होने वाली है, जो पावरफुल इंजन के साथ आ सकती है। अब दोस्तों कीमत की बात करें तो अभी तक कंपनी की और इसकी कीमत के बारे कोई अपडेट नहीं मिला है। ऐसा लगता है कि इसकी कीमत करीब अस्सी हज़ार रुपये से नब्बे हज़ार रुपये के बीच हो सकती है। अब लॉन्च बारे में बात करें तो scooter टेस्टिंग के दौरान देखने को मिली है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि इस festive season में October 2024 में लॉन्च किया जा सकता है। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching. अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।